ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं PoliTalks, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।
अभी तीन दिन पहले जो हैदराबाद के अंदर एक महिला चिकित्सक के साथ सामूहिक दुष्कर्म के बाद उसे जलाकर जिस तरह नृशंस हत्या कर दी, उसे पूरे देश के अंदर गुस्सा था, जवानों के अंदर गुस्सा था। और प्रधानमंत्री जी रेप के खिलाफ एक कानून भी संसद के अंदर लेके आए थे और उस समय भी संसद की बहस के अंदर भाग लेते हुए हमने कहा था कि ऐसे दरिंदों को जो मासूम बालक बालिकाओं के साथ या दूसरे मामलों में जो गैंग रेप का करते करते हैं और उसके बाद हत्या जैसी दरिंदगी करते हैं, जो उस समय मानसिक रूप से लगता है कि कहीं न कहीं हैवानियत उन पर सवार होती है, ऐसे लोगों को चौराहों पर फांसी दी जानी चाहिए। ये मैंने पार्लियामेंट के अंदर बोला था। और आज सुबह जो तेलंगाना पुलिस ने हैदराबाद गैंग रेप के जो आरोपी थे वो पुलिस कस्टडी से भागने का प्रयास कर रहे थे और उनका एनकाउंटर किया। मैं तेलंगाना पुलिस को बधाई देता हूं, हैदराबाद कमिश्नरेट को बधाई देता हूं कि ऐसे एनकाउंटर अपराधियों के खिलाफ समय समय पे होने चाहिए। पंजाब के अंदर जब आतंकवाद चरम सीमा पे था तब पंजाब में भी आतंकियों के कई एनकाउंटर हुए और इन एनकाउंटर से इन अपराधियों में भय व्याप्त होता है और गंदी मानसिकता है वो भी इनकी जो मा, मानसिक रूप से जो गंदगी होती है वो भी निकल जाती है। ये एनकाउंटर बिल्कुल सही था और कांग्रेस जो इस एनकाउंटर का विरोध कर रही है, इससे कांग्रेस की ओछी मानसिकता झलकती है। पार्लियामेंट के अंदर तो कांग्रेस के लोग कई बार तो ये कहते हैं कि रेप के खिलाफ सख्त कानून बने, चौराहे पे फांसी दो, और इस एनकाउंटर का वो विरोध करते हुए नजर आए। तो कांग्रेस की ये ओछी मानसिकता है। ये जो एनकाउंटर हुआ है वो बिल्कुल सही एनकाउंटर है और ऐसे मामलों में ऐसे लोगों को ये सजा मिलनी चाहिए, मौत की सजा मिलनी चाहिए, चौराहों पे फांसी होनी चाहिए और सरेआम गोली उन लोगों को मारी मार, मारी जानी चाहिए। ये मैं धन्यवाद देता हूं इस पुलिस को, दोबारा मेरी तरफ से धन्यवाद। पार्लियामेंट के अंदर भी हम नए सिरे से सोमवार को तेलंगाना पुलिस को धन्यवाद ज्ञापित करेंगे कि प्रधानमंत्री जी के राज के अंदर हमारी बहन बेटियां सुरक्षित है। बहन बेटियों की तरफ आंख उठा के भी कोई देखेगा तो उसको यही अंजाम भुगतने पड़ेंगे इस देश के अंदर अपराधियों को, बलात्कारियों को।
ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं PoliTalks, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।